Hello students, welcome back to my channel. Question number 50, a carpenter want to manufacture a 3 metre ladder. तो जो एक कारपेंटर है वो 3 मीटर की लैडर को बनाना चाहता है। And the ladder having rungs the 25 centimetre apart the rungs. तो यहाँ पे जो लैडर के डंडे दे रखे हैं, तो जो लंग रंग्स को बोल देते हैं डंडे, तो वो 25 सेंटीमीटर अपार्ट है दूसरे डंडे से। तो यहाँ देखो ये जो लैडर है, तो लैडर देखो ए शेप का बना हुआ है। तो यहाँ से ये फर्स्ट जो डंडा है और सेकंड डंडे के बीच की जो दूरी है वो कितनी है, 25। तो यहाँ तक की जो दूरी है वो भी कितनी है, 25। तो ऐसे ये सारी दूरी जो मिला के यहाँ तक की यहाँ तक की वो कितनी हो जाएगी, 25, ये भी 25 हो जाएगी और ये भी 25। आगे हम देखते हैं, उसने बोला है the rungs decrease uniformly in the length from 45 centimetre at the bottom to 25 centimetre. तो ये जो रंग्स का ये जो डंडा दिया है लास्ट में 45 है, तो ये जो 45 सेंटीमीटर है इससे ये डिक्रीज हो रहा है, तो यहाँ से ये अगेन डिक्रीज होगा। तो ये जो डिक्रीज हो रहा है किसी एक फिक्स्ड नंबर से होगा, क्योंकि उसने यूनिफॉर्मली बोल दिया है, तो वो नंबर कोई भी ले सकते हैं। जैसे हम यहाँ से यहाँ तक अगर ये देखो यहाँ से डिक्रीज करेगा तो इसको ले लेंगे 45 माइनस ए, तो अगर ये यहाँ से डिक्रीज करेगा तो ये ले लेंगे 45 माइनस ए माइनस ए, तो ये आ जाएगा 45 माइनस टू ए। ऐसे ही अगेन अगर वो डिक्रीज होगा वो 45 minus A minus A minus A, तो ये हो जाएगा 45 माइनस थ्री ए। तो ऐसे ये डिक्रीज हो हो के लास्ट में जो वो डंडा होगा उसकी जो डिस्टेंस हो जाएगा वो कितना है, 25। तो नेक्स्ट इसने बोला है and the top and the bottom rungs are 2.5 metre apart. तो इसका मतलब देखते हैं जो टॉप से लेके नीचे तक का जो डिस्टेंस है, टॉप से लेके नीचे तक का जो डिस्टेंस है वो कितना दे रखा है, 2.5 मीटर। तो इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 250 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे एक बात जो नोटिस करने वाली वो है कि ये जो रक्स दे रखे हैं, मतलब डंडे दे रखे हैं, इन फर्स्ट जो लास्ट जो डंडा है, लास्ट से यहाँ तक का जो सेकंड लास्ट है, इसका बीच का डिस्टेंस कितना दे रखा है, 25। अगेन जो इसका डिस्टेंस दे रखा है वो कितना है, 25। तो इसको हम सपोज कर लेते हैं, जैसे ये 0 है, इसको 1 ले लेंगे, इसको 2 और इसको 3। तो इसको मैंने बताती हूँ ऐसे क्यों लिया है। तो जब हम 45 है यहाँ तो, तो शुरू करेंगे तो ये 0 ही आ जाएगा। तो जो नेक्स्ट है 45 से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो कितना आएगा, इसको 1 को मल्टीप्लाई कर देंगे 25 से, तो ये आ जाएगा 25।
ऐसे ही जो 45 का अगर डिस्टेंस यहाँ तक देखेंगे 2 तक का, यहाँ मतलब 0 से लेके 2 तक का, तो वो कितना हो जाएगा 25 प्लस 25 किए तो 50, तो इसको हम लिख देंगे 2 इंटू ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा 50। ऐसे ही 45 का डिस्टेंस अगर यहाँ से लेके यहाँ तक का देखेंगे तो उसका भी हम 25 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये 75 आ जाएगा। तो आप देखो अगर यहाँ से 25 का डिस्टेंस है, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो जाएगा 25 प्लस 25, 50 प्लस 25, 75। तो वही मैंने यहाँ पे शो किया है। इसका मतलब क्या होगा कि जब ये यहाँ तक जाएगा, ये तो इसको एन ले लेंगे, तो अगर इसको जैसे 0 1 2 3 लिया है तो ये लास्ट में कुछ हो जाए, जैसे ये नंबर है यहाँ पे एन, तो इसको भी हम कैसे लेंगे, तो ये आ जाएगा। तो इसको एक मिनट मैं रक्स को यहाँ पे काउंट करके बताऊं तो ये आएगा 1 रक्स, ये 2 रक्स, ये 3 रक्स, ये 4। तो मैंने 1 को जैसे 0 लिखा है और 2 को यहाँ पे लिख दिया 25 इंटू वन करके, और थर्ड जो डंडा है इसको लिख दिया है 25 इंटू टू। जो थर्ड डंडा है मैंने उसको यहाँ 2 लिखा है, एक नंबर कम लिखे। ऐसे ही 25 इंटू थ्री मैंने लिख दिया है 4 वाले डंडे को। तो ये जो 4 डंडा है उसको मैंने कैसे लिख दिया है 25 इंटू थ्री। तो इसका मतलब अगर ये n होगा तो n को कैसे लिखेंगे, तो ये आ जाएगा 25 इंटू एन माइनस वन। तो यही आएगा इसका लास्ट वाला। अब क्या करेंगे, हम डिस्टेंस निकालेंगे। डिस्टेंस कैसे करेंगे, टॉप से लेके बॉटम तक का। तो टॉप और बॉटम का डिस्टेंस देखते हैं। अगर ये 45 यहाँ है तो लास्ट इसका टॉप तक का डिस्टेंस देखते हैं। तो लिखेंगे distance between top to bottom. तो यहाँ देखो 45 से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो कितना आ रहा था, 25 एन माइनस वन। तो एक हमें डिस्टेंस गिवन भी है जो यहाँ टॉप से लेके बॉटम तक है वो कितना है 250। तो दोनों को हम इक्वल ले लेंगे। तो ये दोनों वैल्यू है सेंटीमीटर की, इसको सॉल्व करते हैं 25 n minus 25 equal to 250। तो 25 n equal to 250 plus 25, तो 275 इक्वल टू 25 एन। तो एन कितना आ गया 275 अपॉन 25। तो इसको अब हम कैंसिल करेंगे, ये 5 के टेबल पे कैंसिल हो रहा है, अगर चाहे तो इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, 11 के टेबल पे कैंसिल होएगा। तो एन की जो वैल्यू आई वो कितनी आई 11। तो जो हमारा आंसर करेक्ट होगा वो है सी आंसर। फर्स्ट जो क्वेश्चन था वो था total number of rugs in a ladder is. तो कितने डंडे लगेंगे एक पौड़ी को बनाने के लिए, तो वो कितने हैं एन इक्वल टू 11। तो जो आंसर करेक्ट हो जाएगा वो है सी ऑप्शन।
नंबर 50 का second part, the length of the rungs from the bottom to the top. तो यहाँ पे हमें लेंथ दे रखी है रंग्स की जो बॉटम से टॉप की तरफ है। तो from an AP with first and a last term. तो जो बॉटम का पार्ट है वो फर्स्ट टर्म है और ये जो ऊपर का पार्ट है टॉप का वो है लास्ट टर्म। तो इसको लिख लेंगे, ए हमें दे रखा है 45 सेंटीमीटर एंड जो हमें ए एन दे रखा है वो कितना है 25 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे जो फार्मूला लिखेंगे वो है nth term of a AP का, तो ए एन इक्वल टू कितना आ जाएगा A plus N minus one into D. तो यहाँ पे टोटल कितनी रंग्स लगी थी, जो मैंने पिछले जो सम है उसमें प्रूव किया था कि ये जो टोटल डंडे लगे हैं वो कितने हैं 11, तो एन इक्वल टू 11। तो यहाँ पे ए एन हमें दे रखा है 25 इक्वल टू 45 प्लस 11 माइनस 1 इंटू डी। तो यहाँ निकालेंगे the common difference of a AP क्या है, तो डी की वैल्यू निकाल देंगे यहाँ से, तो ये आ जाएगा 25 इक्वल टू 45 प्लस 10 इंटू डी। तो 25 में माइनस करेंगे 45 इक्वल टू 10 इंटू डी। तो ये इसको सॉल्व किया तो 25 में से 45 माइनस किए तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी। तो minus twenty equal to ten D, तो डी कितना आ जाएगा minus twenty divided by ten equal to minus two. जो आंसर करेक्ट होगा वो है ए ऑप्शन माइनस टू सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमने कॉमन डिफरेंस ही निकालना था तो ये कॉमन डिफरेंस निकल आया। तो जो ए वाला ऑप्शन है वो है करेक्ट आंसर। नंबर 50 का third part, the length of a middle rung is. तो हमें लेंथ बतानी है, ये जो डंडे दे रखे हैं उसके जो मिडल में आ रहा है। तो यहाँ पे हमने टोटल बता रखा था कि एक लैडर को बनाने के लिए कितने डंडे लगे थे, तो वो थी एन की वैल्यू 11। तो अब यहाँ पे उसका मिडल रंग का बताएंगे लेंथ क्या है, तो इसको हम लिख देंगे आउट ऑफ 11 रग्स। तो 11 रग्स में तो जो मिडल वाला होगा वो कौन सा है, तो मिडल रग्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, यहाँ जी ओड टर्म दी है तो ओड में अगर हमने मिडल टर्म निकालनी हो तो फार्मूला क्या हो जाएगा N plus one by two. तो ये आ जाएगा eleven plus one by two, तो ये कितना आ गया ट्वेल्व बाई टू, सॉल्व किया तो कितना आ गया 6। तो हम जो 6 का जो रग है उसकी लेंथ फाइंड करेंगे, तो ए सिक्स निकाल लेंगे। तो ए सिक्स इक्वल टू कितना होता है A plus N minus one into D. यहाँ पे हमें ए दे रखा है 45 सेंटीमीटर, जो एन है तो एन की जो वैल्यू दे रखी है वो है 6। तो यहाँ पे हमने डी, डी हमने पिछले क्वेश्चन में निकाला था तो डी कितना था माइनस टू। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 45 प्लस एन की जगह 6 माइनस वन इंटू माइनस टू, तो 45 माइनस फाइव टू का कितना होता है 10, तो सॉल्व किया कितना है 35।
जो आंसर करेक्ट होगा वो है बी ऑप्शन। फोर्थ पार्ट देखते हैं, length of the wood used for the rungs. तो यहाँ पे जो डंडे बनाने के लिए जितनी वुड की लेंथ यूज हुई है वो बताएंगे। तो ये जो फिगर है यहाँ देखो, ये जो डंडे बनाए हैं इनकी हम टोटल लेंथ निकालेंगे। तो यहाँ पे जो फार्मूला लगेगा वो है एस एन का। तो एस एन जब हमें फर्स्ट और लास्ट टर्म पता हो तो हम लगा सकते हैं N by two A plus L. तो चाहे आप दूसरा भी ये भी लगा सकते हो S N equal to N by two two A plus N minus one into D. तो हमें जो फर्स्ट टर्म दे रखी है यहाँ देखो बॉटम की तरफ फर्स्ट है 45 और जो लास्ट टर्म दे रखी है वो कितनी है 25। तो हमें एन की वैल्यू भी दे रखी है, वो हमने निकाली थी फर्स्ट पार्ट में, वो कितनी थी, जो यहाँ जो डंडे बनाने के लिए टोटल जो थे कितने डंडे लगे थे 11 डंडे। तो एन इक्वल टू कितना हो जाएगा 11। तो इसको अब हम सॉल्व करेंगे तो इसकी टोटल लेंथ निकालेंगे। तो मैं ये फार्मूले से निकाल रही हूँ। तो एस एन इक्वल टू कितना हो गया इलेवन बाई टू, तो ए कितना दिया है forty five plus twenty five. तो इसको सॉल्व करेंगे eleven by two, forty five में प्लस किए ट्वेंटी फाइव तो ये हो जाएगा सेवेंटी। तो इलेवन बाई टू तो सेवेंटी को अब हम टू के साथ कैंसिल कर देंगे तो थर्टी फाइव आ जाएगा। इलेवन इंटू थर्टी फाइव कितना होता है तो ये हो गया थ्री एटी फाइव। तो यहाँ जो तो आंसर आया सेंटीमीटर में आया, हमें मीटर में चाहिए क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन में ऑप्शन में हमें मीटर में पूछा है। तो हम क्या करेंगे इसको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो वो मीटर निकल आएगा। तो ये ऐसे हंड्रेड से डिवाइड किया तो आंसर कितना आया थ्री पॉइंट एट फाइव। तो आंसर जो करेक्ट होगा वो है सी ऑप्शन। नंबर फिफ्टी का फिफ्थ पार्ट देखते हैं, the length of the wood required for a ladder. तो पौड़ी बनाने के लिए कितनी लकड़ी की लेंथ की जरूरत है। तो पिछले क्वेश्चन में हमने निकाला था length of the wood used for a rug. तो ये देखो हमने पिछले क्वेश्चन में ये जो पार्ट थे, ये जो उसके रग्स थे उसकी लेंथ बताई थी कि कितनी लगी थी, तो वो निकाली थी हमने। तो यहाँ लिख देंगे जो निकाली थी length of wood used for rungs. तो जो ये डंडे बनाने की जो लेंथ निकाली थी हमने वो थी थ्री पॉइंट एट फाइव। तो इस क्वेश्चन में हमने निकालना है कि जो पौड़ी बनाने के लिए कितनी लकड़ी की लेंथ की जरूरत है। तो हम इसमें क्या करते हैं, ये जो फिगर है यहाँ पे ये तो डंडे की आई थी लेंथ थ्री पॉइंट एट फाइव, तो हम ये जो थ्री पॉइंट एट फाइव है स्टार्टिंग में उसने बोला था जो पौड़ी है वो उसने थ्री मीटर की बनाई है, तो ये थ्री मीटर की है, तो ये और ये दोनों में हम थ्री प्लस थ्री ऐड कर देंगे। तो लिख देंगे three point eight five plus three plus three, तो ये आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 9.85 मीटर। तो यहाँ हमने थ्री जो ऐड किए हैं वो ये वाले डंडे ऐड किए हैं, क्योंकि ये वर्टिकली जो डंडे थे ये तो अंदर वाले डंडे की लेंथ निकाली थी 3.85, जो वर्टिकली ये जो डंडे हैं, ये जो डंडे हैं इनको थ्री प्लस थ्री कर दिया तो आंसर कितना आ जाएगा 9.85। तो जो ऑप्शन में करेक्ट होगा वो है B option. Question number fifth का सिक्स्थ पार्ट देखते हैं। If a wood cost rupees hundred per metre cost, the cost of ladder is. तो अगर पर मीटर कॉस्ट है जो वो लकड़ी की वो हंड्रेड रुपीज है तो कॉस्ट ऑफ लैडर वो कितनी हो जाएगी। तो हम क्या करेंगे, जो cost of wood required to make a ladder, मतलब जो कॉस्ट लगी है पौड़ी को बनाने के लिए वो कितनी थी, पिछले क्वेश्चन में निकाली थी 9.85 मीटर। तो जो इसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कॉस्ट निकल आएगी, तो वो कितनी आ गई 985 रुपीज। तो ऑप्शन जो है वो है डी करेक्ट है।